Hello guys, this is Ashish Mishra के with my channel yours Medicos Library. So guys, हम circulatory disorder को कंटिन्यू करते हैं। इस टॉपिक में हम आते हैं ब्रेन हेमरेज के बारे में, जो ब्लीडिंग का एक सब पार्ट हम बोल सकते हैं इसको। So let's begin guys. Brain haemorrhage क्या होता है? सिंपल सा, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था, हेमरेज का मतलब हेम मतलब होता है कि ब्लड और रेगिया मतलब होता है फ्लो, तो ब्लड का फ्लो। अब ये हम जब बेसिकली हम ब्रेन में आए हैं तो हम सिंपल सा समझ सकते हैं कि ये ब्लड फ्लो कहाँ हो रहा है, ब्रेन में, मतलब लीकेज हो रहा है ब्रेन में। अब ये दो तरीके के हो सकते हैं, सब एरेक्नॉइड और पेरेन्काइमल। सब एरेक्नॉइड का मतलब क्या होता है, जैसे ब्रेन में क्या होता है, तीन लेयर होती हैं। आउटर जो लेयर होती हैं उसको बोलते हैं डूरा मैटर, जो मिडल होती है उसको एरेक्नॉइड, और जो इनर लेयर होती है उसको पिया मैटर बोलते हैं। जो एरेक्नॉइड और पिया मैटर के बीच में जो स्पेस होता है, जो सेकेंड और थर्ड लेयर के बीच में जो स्पेस होता है उसको सब एरेक्नॉइडल स्पेस बोलते हैं। उसमें जो ब्लड आके जमा हो जाता है उसको हम ब्रेन हेमरेज के अंडर आता है ये। और पेरेन्काइमल ये कौन सी कंडीशन होती है, ये मेनली जो हमारे जो सेल्स होते हैं, न्यूरॉन्स या ग्लियल सेल्स होते हैं, उसमें जो लेयर बनाते हैं वो सेल, उसके अंदर ब्लड जमा हो जाना, उस कंडीशन में हम पेरेन्काइमल हेमरेज बोलते हैं। अब इसका लोकलाइजेशन देखो, ब्रेन में बहुत सारे लोकेशन है जहाँ ब्लड जाके जमा हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली जो ज़्यादातर जहाँ ब्लड जमा होती है वो है सब कॉर्टिकल न्यूक्लियाई में। अब आते हैं इसके कॉजेज और मैकेनिज्म। सिंपल सा ये है कि पहला होता है रप्चर ऑफ ब्लड वेसल्स, कोई भी ब्लड वेसल्स है वो फट जाता है। अब ये रीज़न होता है due to the hypertension, due to the congenital and acquired aneurysm के कारण, या एथेरोस्क्लेरोसिस के कारण भी हो सकता है। दूसरा होता है लीकेज। लीकेज जैसे कि ब्लड डैमेज हो जाता है या फट जाता है तो उससे लीकेज के कारण, अब ये इसका भी रीज़न क्या है, आर्टीरियल हाइपरटेंशन, ए विटामिनोसिस और सेप्सिस अलॉन्ग विद डीआईसी। इसका मतलब होता है डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोएगुलोपैथी। इसमें क्या होता है कि जो जहाँ ब्लड फ्लो होती है जिस वेसल्स में, उसमें रुकावटें आना शुरू हो जाती हैं, तो उस रुकावटें may be the due to the thrombosis या एम्बोलिज्म के कारण हो सकता है, उससे ब्लड वेसल रप्चर हो जाते हैं। अब आता है तीसरा मेथड, कोरोडिंग के कारण। इसमें सबसे बड़ा रीज़न होता है ट्यूमर, ट्यूमर के कारण ये जनरेट हो जाता है। अब आता है इसके मैक्रोस्कोपिक फीचर में। मैक्रोस्कोपिक फीचर में देखेंगे तो इसका साइज़ देखेंगे इस हेमरेज का, तो ये पॉइंट हेमरेजिक हो सकता है या हेमरेजिक इन्फिल्ट्रेशन हो सकता है या हेमेटोमा हो सकता है। और कलर देखेंगे तो ये कलर इसका अब देखिए रेड ही हो सकता है, रेड होगा mainly due to the oxy haemoglobin के कारण, जो ब्लूइश होगा बिकॉज ऑफ दी जो हीमोग्लोबिन रिस्टोर रह चुका है उसके कारण होता है, और ब्राउन होगा बिकॉज ऑफ दी फेरिटिन और हीमोसिड्रिन के कारण।
अब आते हैं माइक्रोस्कोपिक फीचर। माइक्रोस्कोपिक फीचर में क्या होता है, जो टिश्यू डैमेज हुआ है या डिस्ट्रॉय हुआ है वहाँ जाके ब्लड जमा हो जाता है और वो जो हीमोग्लोबिनिक पिगमेंट वो प्रोवाइड करता है उस कंडीशन में, उस जगह पर थोड़ा थोड़ा रेड दिखना शुरू हो जाता है और ब्लड वेसल्स में आपको चेंजेस भी आना शुरू हो जाएंगे। अब इसके एग्जांपल है hyalinosis, fibroid necrosis in hypertension. ये सब चेंजेस हमें माइक्रोस्कोपिकली देखने मिलते हैं। अब आते हैं फेवरेबल आउटकम क्या हो सकते हैं। इसका सिंपल सा फेवरेबल आउटकम है कि सिस्ट बना लेता है विथ रस्टी वॉल उस कंडीशन में जहां ये hemorrhage हुआ है। एडवर्स आउटकम वो रहा फेवरेबल आउटकम। एडवर्स आउटकम क्या होता है, इसमें पस जमा होना शुरू हो जाते हैं, सुपुरेशन कंडीशन हमें देखने मिलती है बट बहुत रेयर कंडीशन में। ये इसके एडवर्स आउटकम रहे हैं। अब आते हैं इसके कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकते हैं। इसमें एडिमा हो सकता है, पानी भर जाता है उस जगह पर। दूसरा होता है जो ट्रंक होता है, जो wedging of trunk into the large occipital foramen, जो हमारा ट्रंक होता है उस जगह पर जाके जो हमारा ऑसिपिटल फोरामेन है वहाँ जाके अटैच हो जाता है, वेजिंग क्रिएट कर जाता है, ये वेजिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। और तीसरा होता है कि डेथ, ये सिंपल सा डेथ कंडीशन हो जाती है, ये लास्ट स्टेज होता है। So thank you so much guys for your attention, and if you get any benefit from this, so please hit the like button and subscribe my channel. Thank you so much guys.